Hello and welcome to another video of stock chakra. Today's topic is MACD crossover trading strategy. इस strategy का यूज़ हम लॉन्ग और शॉर्ट पोजीशंस दोनों को लेने के लिए करते हैं। लॉन्ग से मेरा मतलब है बाई लो सेल हाई और शॉर्ट से मेरा मतलब है सेल हाई बाई लो। तो इस strategy की मदद से हम लॉन्ग और शॉर्ट पोजीशंस लेना सीखेंगे, लेकिन उससे पहले हम इस strategy के सेटअप को समझ लेते हैं, क्योंकि अगर आपको किसी भी trading strategy को अच्छे से समझना है तो उसके सेटअप को समझना ज़रूरी होता है। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं सेटअप की रिक्वायरमेंट्स। तो MACD crossover trading strategy में हम दो इंडिकेटर्स का यूज़ करेंगे, एक तो होगा MACD और दूसरा जो इंडिकेटर हम यूज़ करेंगे वो होगा 200 पीरियड moving average. इन्हीं दोनों इंडिकेटर की मदद से हम लॉन्ग और शॉर्ट पोजीशंस लेंगे। तो अब समझ लेते हैं MACD crossover strategy में लॉन्ग और शॉर्ट पोजीशंस लेने के लिए हमें किन रूल्स को फॉलो करना होगा। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कि लॉन्ग पोजीशन लेने के लिए हमें किन रूल्स को फॉलो करना होगा। लॉन्ग से मेरा मतलब है बाई लो सेल हाई। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक स्टॉक को सिलेक्ट करेंगे और उसके चार्ट पर हम अप्लाई करेंगे 200 पीरियड moving average और जो दूसरा इंडिकेटर हम अप्लाई करेंगे वो हम अप्लाई करेंगे MACD। तो जब हमारा शेयर का प्राइस 200 पीरियड moving average से एबव हो जाएगा और जो MACD इंडिकेटर होगा वो हमको बुलिश crossover दिखाएगा और जो हमारा हिस्टोग्राम का जो डेटा है वो हमको जीरो लाइन से एबव दिखेगा, तब हम अपनी जो लॉन्ग पोजीशन है उसको लेंगे। तो ये तो था MACD crossover strategy में लॉन्ग पोजीशन लेने का तरीका। अब समझ लेते हैं MACD crossover strategy में शॉर्ट पोजीशन लेने के लिए हमें किन रूल्स को फॉलो करना होगा। तो इसके लिए हम एक स्टॉक को सिलेक्ट करेंगे और उसके चार्ट पर हम अप्लाई करेंगे 200 पीरियड moving average और MACD इंडिकेटर। तो जब हमारा स्टॉक का प्राइस 200 पीरियड moving average से बिलो होगा और जो हमारा MACD इंडिकेटर है वो हमको बियरिश crossover दिखाएगा और जो उसका हिस्टोग्राम का जो ग्राफ है वो जीरो लाइन से बिलो होगा, तब हम अपनी शॉर्ट पोजीशन लेंगे। तो अब हम जान चुके हैं कि MACD crossover strategy में लॉन्ग और शॉर्ट पोजीशन किस तरीके से ली जाती है। तो ये तो थी इस strategy की थियरी, लेकिन प्रैक्टिकल हमेशा थोड़ा मुश्किल होता है। तो अब आपको क्या करना है कि एक महीने तक इस strategy को ऑब्जर्व करना है और नोट करना है कि कितने दिन आपको प्रॉफिट हुआ और कितने दिन आपको लॉस। अगर महीने के आखिर में आप नेट प्रॉफिट में रहते हैं और number of days of profit number of days of loss से ज़्यादा होते हैं, तब आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से कंसल्ट कीजिए और इस strategy के हिसाब से इन्वेस्ट कीजिए। लेकिन उस एक महीने के टेस्टिंग पीरियड के दौरान आप कोई भी रियल मनी इन्वेस्ट मत कीजिए। उस दौरान आप अपने डेमो अकाउंट से इन्वेस्ट कीजिए और जब आप फुल्ली श्योर हो जाएं तब अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से कंसल्ट करके इन्वेस्ट कीजिए, क्योंकि मेरा मानना है तालाब में उतरने से पहले उसकी गहराई नाप लेनी चाहिए, क्योंकि पैसा आपका है, प्रॉफिट भी आपका होगा, रिस्क भी आपका और लॉस भी आपका ही होगा। और हाँ, इस वीडियो में मैंने 200 पीरियड moving average को ग्राफिकली रिप्रेजेंट किया है, लेकिन जब आप इसको टेक्निकली चार्ट पर अप्लाई करेंगे तो आपको ये थोड़ा डिफरेंट दिखेगा। मैंने ऐसा इसलिए किया था ताकि आपको जो लॉन्ग और शॉर्ट पोजीशंस लेने के लिए जो रूल्स फॉलो होते हैं वो अच्छे से समझ में आ जाए। लेकिन जब आप इसको टेक्निकली भी चार्ट पर अप्लाई करेंगे तब भी आपके जो रूल्स हैं वो सेम ही रहेंगे। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में किसी और strategy के साथ। तब तक के लिए चैनल से जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।